Hey guys what's welcome to my channel I am Anjali. Guys इस video में मैं आपको एक मेकअप लुक क्रिएट करके शेयर करूँगी कि आप कम प्रोडक्ट में भी आप अपना एक अच्छा मेकअप कैसे कर सकते हो। गाइस अगर आप बिगिनर हो, अगर आपको मेकअप नहीं आता या फिर आपके पास ज़्यादा मेकअप प्रोडक्ट नहीं है तो इस video में मैं आपको शेयर करूँगी कि कुछ प्रोडक्ट से अगर बीबी क्रीम है आपके पास, अगर सीसी क्रीम है तो BB cream and CC cream से आप किसी भी एक चीज़ से अपना मेकअप कर सकते हो गाइस। तो इस video में शेयर करूँगी। beginner नहीं भी हो, अगर आप कॉलेज गोइंग गर्ल हो, अगर आप ऑफिस जाते हो तो डेली बेसिस पे फाउंडेशन, प्राइमर वगैरह अप्लाई करके मतलब जाना सेफ़ नहीं होता है। डेली बहुत अच्छे अच्छे हैक और ट्रिक शेयर करूँगी कि आप अपने मेकअप को कैसे कर सकते हो। तो video को लेंदी किए बगैर video को स्टार्ट करते हैं। So let's get start. Guys makeup करने के पहले हमें अपने स्किन को प्रेप करना होता है। तो सबसे पहले अपने फेस को वॉश कर लेना चाहिए गाइज। मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है एंड टोनर अप्लाई कर लिया है। अब मैं अप्लाई करूँगी moisturiser. CC cream, CC cream से अपना मेकअप कंप्लीट करूँगी गाइज। ये लैक्मे का सीसी क्रीम है गाइज, एस पी एफ थर्टी है गाइज। ये आप इसे डे में अप्लाई करोगे, अगर आप सनलाइट में भी जाओगे तो ये आपके सन
प्रोटेक्ट करेगा। Then मैंने ये चिट चैट लगा लिया है गाइज़। इससे जो भी आगे हेयर आते हैं वो नहीं आते हैं इसको लगा लेने के बाद, और मेकअप करने में आसानी होती है गाइज़, इसलिए मैंने इसे लगा लिया है। सीसी क्रीम को मैंने अपने हैंड पे लिया और अपने फिंगर से टैप टैप करके गाइज अपने फिंगर से ही ब्लेंड करूँगी। मैंने इसमें कोई ब्यूटी ब्लेंडर और ब्रश नहीं लिया है। मैं जो भी मतलब मेकअप की हूँ अपने हैंड से ही की हूँ। पेशेंस से करना होगा गाइज। अगर आप पेशेंस से करोगे तो ये आराम से आपके फिंगर से ब्लेंड हो जाएगा गाइज। मैंने ब्यूटी ब्लेंडर एंड ब्रश नहीं लिया एंड कोई भी मेकअप प्रोडक्ट आप देख सकते हो मैंने कुछ ज़्यादा नहीं लिया एंड कोई भी मेकअप प्रोडक्ट मैंने नहीं लिया, बस एक सीसी क्रीम से मेकअप कर रही हूँ। वैसे भी ये beginner मेकअप लुक है और मुझे आपके लिए कुछ यूनिक करना था, इसलिए मैंने बस ऐसे मेकअप किया।
डार्क सर्कल को हाइड करना होगा गाइज। आपके पास कोई ऐसा आई शैडो पैलेट होगा गाइज, इसमें से ये शेड लूँगी गाइज, ये मेरे स्किन के साथ मैचिंग जाता है। आप इस शेड का यूज कर सकते हो अपने कलर कैरेक्टर की जगह आई डार्क सर्कल को हाइड करने के लिए।
मैंने यहाँ टू कलर को मिक्स करके गाइज कलर कैरेक्टर के तरह यूज़ किया है अपने फिंगर पे रब करके गाइज। मैंने कलर कैरेक्टर नहीं लिया, फाउंडेशन का ही यूज़ किया है कलर कैरेक्टर की तरह गाइज। इसको अप्लाई कर लेने के बाद हाइड हो जाएगा अगर आपका डार्क सर्कल, उसके बाद आपको सीसी क्रीम लगा लेना है इसको कवर करने के लिए, क्योंकि ये कलर कैरेक्टर नहीं है, ये आई शैडो है गाइज। तो कोई भी हो, अगर कलर कैरेक्टर भी हो तो उसको हाइड करना होता है गाइज।
मैंने ये लिया है थोड़ा सा लूज पाउडर गाइज़, आपको ऐसे अप्लाई कर लेना है, आपके मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग करता है गाइज़।
इसके एक्सेस पाउडर को रिमूव कर देना है गाइज़।
आप इसको ज़्यादा टाइम तक ऐसे लगा के मत छोड़ देना, इसको ऐसे हटा लेना, क्योंकि अगर आप इसको ज़्यादा टाइम के लिए छोड़ोगे तो ये फिर कैकी हो जाएगा। कर्टन से भी ऐसे रिमूव कर सकते हो गाइस, ऐसे कर्टन की हेल्प से भी ऐसे। ये मेरे पास थ्री आईलाइनर है, आप किसी भी आईलाइनर से आप अपना आई मेकअप कर सकते हो। कि ऐसा ही ये ये पेंसिल है गाइस, लिक्विड है और ये भी लिक्विड है। किसी भी आईलाइनर से आप अपना मेकअप आई मेकअप कर सकते हो।
गाइज़ आप जिधर से भी आईलाइनर लगाना पसंद करो, अगर कॉर्नर से तो कॉर्नर से, अगर कॉर्नर से कंफर्ट ना फील हो अगर आपको, अगर अच्छे से ना लगे तो आपको जिधर से लगाना है आप उधर से लगाओ। कौन क्या कर रहा है आपको वो नहीं देखना है, वो मैटर नहीं करता है। आप कैसे लगा रहे हो, आप किधर से कंफर्ट हो वो मैटर करता है।
गाइज मैंने लाइनर लगा लिया। गाइज अगर आपके पास मस्करा ना हो तो उसके लिए भी एक हैक शेयर कर रही हूँ। गाइज लाइनर के एक्सेस को निकाल देना है
और ऐसे मस्करा की तरह इसका यूज़ कर सकते हो गाइज़। देन आईब्रो को सेट करना इंपॉर्टेंट होता है गाइज़। आप किसी भी डार्क कलर के शैडो पैलेट से लेके ऐसे आ, अपने आईब्रो को सेट कर सकते हो गाइज़। इससे बहुत अच्छा लगता है फेस एंड मेकअप।
अगर ब्लश ना लगाओ तो अच्छा नहीं लगता। टू टाइप के ब्लश आते हैं, एक पाउडरी एक क्रीमी। क्रीमी को ब्लेंड करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, अच्छे से ब्लेंड हो जाती है। गाइज अगर आपके पास ब्लश ना हो तो आप ऐसे पैलेट का भी यूज कर सकते हो। से ये शेड, ये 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 किसी भी शेड को आप ले सकते हो। बट अगर आप बिगिनर हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप ऐसे लिप कलर का यूज़ करो गाइज। डायरेक्ट ऐसे अप्लाई करोगे तो आपको ब्लेंड करने में प्रॉब्लम होगी, इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी पहले आप अपने यहाँ पे अप्लाई कर लो, यहाँ पे लगा लो और उसके
बाद देखो गाइज़ कितना अच्छा लगेगा ये लुक, बहुत प्यारा लग रहा है।
ये अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा।
गाइज़ आप स्माइल करके ब्लश को लगाना, फिर आपके चिक बोन का आपको पता चलेगा गाइज़, और आपका मतलब अच्छे से ब्लश लग जाएगा आपके चिक पे। और गाइज़ देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है। थोड़ा सा नोज़ पे भी लगा लिया मैंने। अब मैं लिप कलर लगाऊंगी गाइज़। लिप कलर लगाने के बाद मेकअप ही कंप्लीट हो जाता है गाइज़। मतलब ऐसा लगता है जैसे लिप कलर लगाने के बाद मेकअप में चार चांद लग गए हो। तो देख सकते हो आप मेरा लुक, फाइनल लुक गाइज़, बहुत प्यारा लग रहा है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा गाइज़, मेरा ये मेकअप लुक एंड ट्रिक जो भी मैंने आपको शेयर किया गाइज़। गाइज़ मैं रेडी हो गई और ये मैं फ़ोटो शूट एंड वीडियो वगैरह और आ, क्या बोलते हैं पार्टी वगैरह में कहीं भी जा सकती हूँ मैं इस लुक पे गाइज़। जो इतना कंफर्ट हूँ मैं इस लुक को लेकर के। सो गाइज़ आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करना, ओके।
This is my final look. आप मेरे को कमेंट करना, शेयर बताना कि मेरा ये लुक कैसा लगा। गाइस आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो या like subscribe and share करना। So guys thanks for watching, bye bye. अगर आपको नेक्स्ट किसी लुक पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करना, मैं आपके लिए लेके आ जाऊँगी।